श्री कृष्ण कहते हैं कि सुभा जो भी यह एक चीज खाएगा वो धन एश्वर्य को पाकर त्रिप्थ हो जाएगा। ये चीज सुभा खाने से जीवन में कभी धन की कमी नहीं रहेंगी। हर कार्य सफल सम्पूर्ण होगा। वह लक्ष्मी की कृपा निरंतर बनी रहेगी। व्यक्ति एश्वर्या विलास में खेलेगा। दोस्तों हम भगवान श्री कृष्ण का पूरा जीवन मानव जाती के लिए विशेश शिक्षाप्रद हैं। सुदामा के साथ मित्रता हो या अर्जुन को गीता का ज्यान देना, भगवान कृष्ण के जीवन का हर पल कुछ न कुछ जरूर सीखाता है। धर्म पंडित कहते हैं कि श्री कृष्ण के बताए मार्ग पर यदि चला जाए तो जीवन की सारी कठिनाईयां दूर हो सकती है। तो जानते हैं श्री कृष्ण भगवान क्या कहते हैं। साथ ही हम देखेंगे कि हमें ऐसे कौन से कार्य करने चाहिए जिनसे हम प्रभुको मा लक्ष्मी को प्रसन्न कर सकते हैं। कौन सी है वो चीज जिसे सुबह खाने से आपका जीवन सफल संपूर्ण हो जाएगा। आए इस वीडियो में देखते हैं लेकिन उससे पहले जानते हैं भगवान श्री कृष्ण और क्या कहते हैं। लेकिन साथ ही अपना कर्म भी करते रहो। यानि अपना काम छोड़ कर केवल भगवान का नाम लेते रहने के लिए भगवान श्री कृष्ण नहीं कहते। लेकिन इश्वर आराधना जरूरी है तो सुबह शाम घर के मंदिर में दीप जरूर जलाना चाहिए। सुबह घर में पूजा जरूर होनी चाहिए। प्रभु का नाम स्मरण होना चाहिए, उसके बाद ही दैनंदिन जीवन की शुरुवात होनी चाहिए। दीपक और धूप के धुए से वातावर्ण की नकारात्मक उर्जा खत्म हो जाती है। वास्तु के अनुसार हर रोज घर में दीपक जलाने से वास्तु के कई दोश दूर हो जाते हैं। दोस्तों दिन में नौ बार की हुई किसी भी वक्त वाली प्रार्थना अंतर्यामी तक पहुँच ही जाती है। सूर्य से आरोग्य की अगनी से श्री की शिव से ज्यान की, विश्नु से मोक्ष की, दुर्गामा से रक्षा की, भैरव से कठिनायों से पार पाने की, सरस्वती से विद्या के तत्व की, लक्षमी से एश्वर्य वृध्धी की, पार्वती से सौभाग्य की शक्ती से मंगल व्रिद्धी की, सकंग से संतान व्रिद्धी की और गणेश जी से सभी वस्तूओं की प्राप्ती है तू प्रार्थना करनी चाहिए। लेकिन सबसे पहले सुभा क्या करना चाहिए, आए देखते हैं। सुभा जल्दी उठना मनुष्य को सवस्त, धनी और बुद्धिमान बनाता है। भगवान श्री कृष्ण के अनुसार व्यक्ती के वो सभी मार्ग सुभा की शुरुवात में ही खुलते हैं, जो आप प्राप्त करना चाहते हैं। इसलिए पूजा यग्य, तीर्थ स्थल, दर कोई शुभ मंगल कार्य सुभा के समय ही संपन्न करना उत्तम फलदाई माना गया है। दोस्तों को भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि व्यक्ती को सुभा उठकर धर्ती को सपर्ष अवश्य करना चाहिए। इससे व्यक्ती के तन्मन में पूरे दिन भर सकारात्मक उर्जा का प्रवाह बना रहता है। ऐसा व्यक्ती सफलता हासिल करता है। धर्ती माता हमारा बोज उठाती है इसलिए शास्त्रों में बताया जाता है कि मनुष्य को सुभा उठकर धर्ती मा को सपर्ष अवश्य करना चाहिए। इससे आपके बिगडे काम बनते चले जाएंगे। आप जिस भी कार्य में हाथ डालेंगे वो सफल संपूल हो जाएगा। दोस्तों दरसल हमारा शरीर भी भूमी तत्वों से बना है। धर्ती हमारे लिए मात्रु स्वरूपा है। जो भी हम इसमें बोते हैं उसे ही पल्वित पोशित करके वो हमें वापस दे देती है। अन् पवित्र उदक से किया स्नान हमारे शरीर को पवित्र कर देता है। दोस्तों गंगाजल का हमारे शास्त्रों में बहुत ही महत्व है। पुरान में वर्नित है कि गंगा एक ऐसी नदी है जिसमें स्वयन देवताओं ने स्नान किया है। इसी कारण गंगा के जल को बहुत ही ज्यादा पवित्र माना जाता है। अगर आप नहाने के पानी में दो-चार बूंद गंगाजल डाल कर उस पानी से स्नान करते हैं, तो आपके सभी पाप कर्म नश्ठ हो जाते हैं। सकारात्मक उर्जा की प्राप्ति होती है। जीवन में काम्याभी मिलती है। गंगाजल के स्पर्ष से शरीर के अंदर की नकारात्मक उर्जा का नाश होता है, ग्रहजनिक दोशों से छुटकारा मिल जाता है। जो लोग शनी से पीडित हैं, राहु केतु से पीडित हैं, वो सब दुशप्रभाव तुरंत खक्म होने लगते हैं। एक शलोक में शनी देव ने स्वयं कहा था, कि जो मनुष्य मेरे क्रोध से बचना चाहता है, वो रोज नहाने के पानी में गंगाजल डाल कर स्नान करें। दोस्तों रोज रात को सोते समय तामबे के एक लोटे में जल भर कर उसमें थोड़ा सा गंगा जल मिला लें, फिर पूरी रात भर उसे अपने सिरहाने रखें। सुभर के समय इस जल के अपने बिस्तर पर छीन्टे मारें। बाकी जल को पीले नियमित जो मनुष्य ऐसा करता है, उसे युगों-युगों की प्राप्ति हो जाती है। ऐसा व्यक्ति सफल जीवन का आनंद पा लेता है। सहस्त्रों चांदरायन व्रत का जो फल कहा गया है, उससे अधिक फलों की प्राप्ति गंगाजल पीने से मिलती है। गंगाजल पीने से अश्वमेग यद्य का फल मिलता है। मान्यता है कि अगर मृत्यू के समय व्यक्ति के मुह में गंगाजल डाल दिया जाए, तो उसके पाप कर्म नश्ट हो जाते हैं, उसे मोक्ष की प्राप्ति हो जाती है। गंगाजल कभी अशुध नहीं होता। ना ही ये कभी सड़ता है, गंगाजल का छिड़काव दिव्यशक्तियों से भरा रहता है। देवी गंगापाप काटने वाली और कष्टों का उध्धार करने वाली मानी गई है। शिवपुरान में भी बताया गया है कि नियमित अपने वस्त्रों पर गंगाजल का छिड़काव करने से व्यक्ति को मोक्ष की प्राप्ति हो जाती है। व्यक्ति स्वर्ग लोग की प्राप्ति कर लेता है। दोस्तों सनातन धर्म में लॉंग को बहुत ही पवित्र माना गया है। लॉंग पूजा के अलावा मंत्र तंत्र में भी इस्तिमाल होती है। इसे उर्जा का वाहक माना गया है। किस्मत को बदलने, सपनों को पूरा करने है, तो यह उप्युक्त मानी गई है। माना जाता है कि लॉंग में देवी दुर्गा का वास होता है। मा लक्षमी का वास होता है तो रात को सोते समय तकिये के नीचे लौंग रखें। सुबा उठने के बाद उस लौंग को पानी के साथ निगल लें। इससे दांतों से चबा ये नहीं कहते हैं। इससे नव देवियों की कृपा प्राप्थ होती है। उनकी कृपा से धन, एश्वर्य, बुद्धिमत्ता और निडर्ता की प्राप्ती होती है। आगे बढ़ने से पहले आप से रिक्विस्ट करते हैं कि विडियो को लाइक जरूर करिएगा। दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब करके आइकन जरूर दबाएगा। अब आपको बताते हैं कि वो ऐसी कौन सी चीज है जो सुभा के समय व्यक्ति को जरूर खानी चाहिए। प्रभु कृपा से आपको हर कार्य में सफलता मिलती है, आक्म विश्वास में वृध्धी होती है, भाग्योदय होता है और ऐसी सफलता हमेशा धन दाई होती है। इसी के साथ सुभा घर से निकलने से पहले दो चार दाने चावल के अवश्य खाले। ये आपको मा लक्षमी की असीम कृपा दिलाएंगे। जब भी आप किसी महत्वपून काम के लिए बाहर जाएं तो मीठा अवश्य खालें। इससे आपके कार्यों में शुभता आती है अप्राप्य चीजों की प्राप्ती हो जाती है। हमेशा खड़ी रहती है, उस व्यक्ती का कोई कुछ बिगाड नहीं पाता। विरोधियों को वह परस्त कर देता है। चंदन का तिलक लगाने से लक्षमी की कृपा हमेशा बनी रहती है। घर में रोगशोक नहीं रहते। चंदन का तिलक लगाने से ज्यानतंतु सन्यमित और सक्रिय रहते हैं। चंदन का तिलक ताजगी लाता है और ज्यानतंतु की क्रियाशिलता बढ़ाता है। शास्त्रों में वर्नित है कि जो लोग नियमित रूप से सूर्य को अरग्य देते हैं, तुलसी को जल चढ़ाते हैं, वेघर, परिवार और समाज में मान सम्मान प स्वास्थ्य और सुखों में व्रिधी होती हैं, और तुलसी की छोटी सी सेवा से भी देवी देवताओं की क्रिपा प्राप्ठ हो सकती है।